Hello student, welcome to our official YouTube channel. आपको जैसे कि पता होगा कि एआई की ऑफिशियल साइट पर अभी ATC और एओ का SYLLABUS UPDATE हुआ है और ये सिलेबस पहले वाले सिलेबस के कंपेयर में डिफरेंट है। बहुत से स्टूडेंट कंफ्यूजन हो रहा है कि पढ़ना क्या है, क्योंकि उस सिलेबस में इतना डिटेल में दिया हुआ नहीं है और जो सिलेबस है वो पहले वाले सिलेबस के कंपेयर में चेंज है। उसमें कुछ ग्रेजुएशन का पार्ट हटाया गया है, कुछ पार्ट ऐड किया गया है, क्या नई चीज़ें, क्या सब कुछ चीज़ें, वो सब आ, सारी चीज़ें अपन इस वीडियो में डिस्कस करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले अपन ATC का आ, देखते हैं कि ATC के अंदर इन्होंने क्या चेंज किया है। देखो पार्ट ए के अंदर तो पहले जैसा ही है, पार्ट ए में ज़्यादा चेंजेस नहीं किया, बस इन्होंने नंबर ऑफ क्वेश्चन चेंज कर दिए कि इंग्लिश में जब फिफ्टीन क्वेश्चन आते थे, इस बार ये ट्वेंटी क्वेश्चन आपको इंग्लिश में देंगे और जनरल अवेयरनेस में सिर्फ टेन मार्क्स देंगे। तो ये अच्छी बात है कि आपको जीके कम पढ़ना पड़ेगा, इंग्लिश आपकी अच्छी होगी। तो ट्वेंटी मार्क्स का इंग्लिश जो है इसके अंदर आ जाएगा, टेन मार्क्स का, बाकी फिफ्टीन मार्क्स का क्वांट आएगा, फिफ्टीन मार्क्स का रीजनिंग आएगा। इसमें इतना ज़्यादा चेंजेस नहीं किया। अब पार्ट बी देखते हैं अपन, पार्ट बी में क्या चेंज किया। अब पार्ट बी स्टूडेंट देखिए, पार्ट बी में इन लोगों ने क्या करा, बोला सिक्सटी क्वेश्चन जो होंगे ना वो सिक्सटी मार्क्स का फिजिक्स और मैथ्स के अंदर होंगे। अब अगर आप फिजिक्स के देखें, आप टॉपिक देखें, electrostatics, current electricities, moving charge and magnetism, electromagnetic waves, their propagation, optic electronic devices, laws of motion, scalar vector, static dynamic, etcetera. अब ये देख रहे हो कि ये जो सिलेबस है वो क्लास और इलेवंथ और ट्वेल्थ में आपको मिलता है ये सारे टॉपिक, जबकि पिछली बार वेव ऑप्टिक्स बहुत कुछ डाला था उन्होंने, पिछली बार ग्रेजुएशन का बहुत टॉपिक डाले थे, लेकिन इस बार आप, आपको देखने को मिलेगा कि सिलेबस में मैक्सिमम टॉपिक जो है वो इलेवंथ और ट्वेल्थ के हैं। इन्होंने इलेवंथ ट्वेल्थ को ज़्यादा कंसंट्रेट किया है, ग्रेजुएशन को नहीं किया है। अब वैसा ही ट्वेल्थ में आप देखेंगे परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन जो कि ट्वेल्थ का टॉपिक है, इलेवंथ ट्वेल्थ में आता है आपके, प्रोबेबिलिटी भी है, थ्री डी है, ये सारे टॉपिक ट्वेल्थ और इलेवंथ क्लास के हैं। तो इसका मतलब इस बार एआई चाहता है कि वो इलेवंथ ट्वेल्थ को ज़्यादा ज़्यादा फोकस करें। ऐसा नहीं कि ग्रेजुएशन नहीं आएगा, ग्रेजुएशन भी आएगा, लेकिन इन्होंने सिलेबस में ग्रेजुएशन के टॉपिक उतने डिस्क्राइब करके दिए नहीं हैं। अगर आप जूनियर एग्जीक्यूटिव टेक्निकल का देखेंगे सिलेबस, तो उन्होंने साफ साफ वहाँ पर कैलकुलस लिखा है, न्यूमेरिकल एनालिसिस लिखा है, सब कुछ डिटेल में दिया है बताने के लिए कि टेक्निकल के अंदर आपका ग्रेजुएशन वाला पोर्शन भी आएगा, लेकिन इसके अंदर सिर्फ आपका इलेवन ट्वेल्थ के टॉपिक ही दिए हुए हैं। तो मुझे जहाँ तक लगता है क्लास इलेवन और ट्वेल्थ का इस बार वेटेज जो है वो ज़्यादा रहेगा, और इलेवन ट्वेल्थ के अंदर वैसे सिंपल क्वेश्चंस नहीं आएंगे जो आप एनसीईआरटी में पढ़ते हो। अगर आपको तो कोई बोलता है सिर्फ एनसीईआरटी पढ़ने से काम हो जाएगा तो नहीं हो पाएगा। बी फ्रेंकली, बी फ्रेंकली आपको उसके लिए एक्स्ट्रा बुक्स पढ़नी पड़ेगी, आपको आईआईटी के पेपर सॉल्व करने पड़ेंगे, आपको आईआईटी वाले कॉन्सेप्ट आपको पता होने चाहिए, तब जाकर आप वो पेपर इजीली हैंडल कर पाओगे। तो इस बार मुझे जहाँ तक लगता है ग्रेजुएशन का पोर्शन आएगा, ऐसा नहीं है क्योंकि सिलेबस नहीं दिया तो हो सकता है दो चार इट्स एक्स्ट्रा लिख दिया, या ईटीसी लिख दिया तो हो सकता है कि कुछ क्वेश्चन दे दे, बट चांसेस कम है। इन्होंने जो टॉपिक दिए वो इलेवंथ और ट्वेल्थ के ज़्यादा फोकस करके दिए हैं, तो आपको इलेवंथ और ट्वेल्थ का ज़्यादा पढ़ना है एज़ कंपेयर टू ग्रेजुएशन का।
लेकिन ग्रेजुएशन का आपके पास टाइम है तो ग्रेजुएशन का भी पढ़ना है, ऐसा नहीं ग्रेजुएशन जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ है वो सब पढ़नी है। I think आपने ग्रेजुएशन का पहले स्टार्ट किया होगा बहुत से स्टूडेंट ने, और ग्रेजुएशन का अपन गेट की प्रिपरेशन करते हैं, कुछ ना कुछ इंजीनियरिंग करते हैं, तो अपन का ग्रेजुएशन वाला पोर्शन अपना ठीक होता है, लेकिन इलेवन ट्वेल्थ वाला काफ़ी टाइम छूट जाता है, तो उस कारण से वो उतना पोर्शन अपना अच्छा नहीं होता है, तो उसको वापस रिवाइज करना पड़ेगा आपको। लेकिन आपको प्रिपरेशन इस टाइप से करनी है कि इलेवन ट्वेल्थ पर ज़्यादा फोकस करना है और ग्रेजुएशन वाले पोर्शन पर कम फोकस करना है। अगर आपके पास टाइम है तो आप दोनों पर कर सकते हो, लेकिन आपको इलेवन ट्वेल्थ पर ज़्यादा करना है। वैसे ही फिजिक्स के अंदर है, फिजिक्स के अंदर इन्होंने जो भी टॉपिक दिए हैं वो maximum topic eleven twelfth class के ही है। आप देख रहे हो इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्ज है, पिछली बार मॉडर्न फिजिक्स, वेव ऑप्टिक्स ऐसे दिए होते हैं, लेकिन इस बार इन्होंने सिंपल से इलेवंथ और ट्वेल्थ के टॉपिक ज़्यादा दे दिए, वेक्टर के, ठीक है, और लॉज ऑफ मोशन आप देख रहे होंगे। तो मुझे जहाँ तक लगता है इलेवन ट्वेल्थ को ज़्यादा फोकस करेंगे as compare to graduation, but आपके पास टाइम है तो आप ग्रेजुएशन पढ़िए, लेकिन इलेवन ट्वेल्थ को ज़्यादा फोकस कीजिए। आ रही है बात समझ में? इसकी बुक्स की डिटेल मैं बताऊंगा आपको। अगर इन्होंने जो टॉपिक बताया उस हिसाब से आप अरिहंत की जो बुक आती है, अरिहंत की बुक जो आती है, अरिहंत पब्लिकेशन की इलेवंथ और ट्वेल्थ की जो आई I T JEE की प्रिपरेशन की बुक्स आती है वो आप कर सकते हो, डी सी पांडे की बुक कर सकते हो, फिजिक्स की आपको डिटेल में पढ़ना पड़ेगा, क्लास इलेवंथ और ट्वेल्थ का डिटेल में सिलेबस करना पड़ेगा, ठीक है। ये बड़ी दिक्कत वाली बात है कि अपन सोच रहे थे ग्रेजुएशन वाला पोर्शन ज़्यादा आएगा, तो काफ़ी स्टूडेंट आपके एक डेढ़ महीने से ग्रेजुएशन वाला पोर्शन ज़्यादा पढ़ रहे थे, बट इन्होंने थोड़ा सा पोर्शन चेंज कर लिया। अब किसी को पता नहीं कि एग्जैक्टली आएगा क्या, लेकिन आ, <clears throat> ये है कि जो इन्होंने टॉपिक बताया उस हिसाब से आपका क्लास इलेवंथ और ट्वेल्थ का मुझे ज़्यादा लगता है। तो इसके लिए अब मैं बता देता हूँ कि मैथ्स में आपको क्या करना है। मैथ्स में आप देखो अभी से आप क्या करो, एक बार तो एन सी ई आर टी पढ़ो, क्लास इलेवंथ एंड ट्वेल्थ की एन सी ई आर टी पढ़ो एक बार, सिर्फ कॉन्सेप्ट बिल्ड करने के लिए, काफ़ी लोग भूल चुके होंगे, इलेवंथ और ट्वेल्थ की एन सी ई आर टी पढ़ो। उसके बाद में आपके पास टाइम बचता है तो आप आई I T JEE की सिर्फ प्रीवियस ईयर की प्रिपरेशन कर लेना, आपके पास टाइम के अकॉर्डिंग है। अगर कोई बहुत ज़्यादा पढ़ता है तो वो ये बुक सॉल्व कर सकता है, लेकिन आपके टाइम के अकॉर्डिंग है। तो I I T J I I T JEE की प्रीवियस ईयर के पेपर ज़रूर कर लेना, उससे आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। ये सब करने के बाद आप गेट के अगर आपके पास कुछ अच्छे से कुछ नोट्स हो या फिर मैं बता दूंगा कुछ क्या करना है, तो वो चीज़ आप कर सके कर सकते हो। हो सकता है एग्जाम में पाँच छः क्वेश्चन जो है वो आ, मतलब ग्रेजुएशन के पूछे जाए, उन्होंने ई टी सी लिख दिया, मतलब कुछ भी पूछ सकते हैं, ठीक है ना, उसमें वो ऐसे बोल सकते हैं कि ये टॉपिक भी था हमारे, तो आपको उतना नहीं करना। लेकिन ये ज़रूर है कि इलेवन ट्वेल्थ ज़्यादा फोकस करेंगे, लेकिन कुछ पोर्शन जो इंपॉर्टेंट पोर्शन होता है, जैसे कि प्रोबेबिलिटी आपकी गेट में भी आती है और प्रोबेबिलिटी आपके इलेवन ट्वेल्थ में भी आती है, तो हो सकता है प्रोबेबिलिटी का हायर फॉर्मेशन मिले आपको। Permutation combination purely eleven twelfth में होता तो वो इलेवन ट्वेल्थ में जो आई I T का मैक्सिमम हो सकता है उसमें से क्वेश्चन आएंगे। थ्री डी जो है वो आपके बेसिकली ट्वेल्थ क्लास में या इलेवंथ क्लास में होती है, तो थ्री डी जो है उसका I I T JEE form आ सकता है, उसके अच्छे क्वेश्चन आ सकते हैं। और जो बाकी टॉपिक है, जैसे कि एक स्टूडेंट ने बोला कैलकुलस नहीं आएगी, कैलकुलस ऐसा नहीं हो सकता कि कैलकुलस आए नहीं, बिल्कुल नहीं आया। कैलकुलस के क्वेश्चन तो तीन चार क्वेश्चन तो बनेंगे बनेंगे, ऐसा नहीं हो सकता इन तीन टॉपिक से ही सारे क्वेश्चन आ जाएंगे। तो ये है कि आपको क्लास इलेवन ट्वेल्थ पर ज़्यादा फोकस करना है, ग्रेजुएशन पे फोकस करना है, वो आपके टाइम के अकॉर्डिंग कितना आप टाइम निकाल पाते हो। हर स्टूडेंट की कैपेसिटी अलग अलग होती है, कितना टाइम वो निकाल पाता है, बट आपको इस बार इलेवन ट्वेल्थ पर ज़्यादा फोकस करना चाहिए। वैसे ही फिजिक्स के अंदर है, अब फिजिक्स के अंदर जो भी सिलेबस दिया वो इलेवन ट्वेल्थ का ज़्यादा दिया हुआ है, तो आपको इलेवन ट्वेल्थ फिर से पढ़नी पड़ेगी, जो कि हेडेक है बट करनी पड़ेगी आपको। इलेवन ट्वेल्थ के लिए क्या कर सकते हो आप, एन आप फिजिक्स के लिए क्या कर सकते हो, फिजिक्स के लिए आप सबसे पहले तो एन सी ई आर टी पढ़ो इलेवन ट्वेल्थ की, उसको डिटेल में पढ़ो इलेवन ट्वेल्थ को अच्छे से पढ़ो, उसके न्यूमेरिकल सॉल्व करो, सारी चीज़ें करो। उसके बाद अगर आपके पास अच्छा टाइम है तो आप एस सी वर्मा को एक S C Verma volume one volume two के क्वेश्चंस कर लो, सिर्फ क्वेश्चंस कर लो। I think सबको अगर आपका अच्छा लेवल होगा, अगर आप ATC जैसे एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो I think आपने कहीं ना कभी ना कभी आई I T के एग्जाम के अंदर एस सी वर्मा कहीं ना कहीं पढ़ी होगी आपने, तो एस सी वर्मा की थियोरेटिकल क्वेश्चंस और न्यूमेरिकल क्वेश्चंस आप कर सकते हो। इतना करने के बाद और आई I T के प्रीवियस ईयर के पेपर करने के बाद मॉडर्न फिजिक्स आप करके जरूर जाना। मॉडर्न फिजिक्स मैंने मेरी वीडियो में डाली हुई है, कुछ टॉपिक जो वेव ऑप्टिक्स मॉडर्न फिजिक्स ये आते ही आते हैं, लिखा नहीं तो अभी आएंगे। तो इलेवन ट्वेल्थ पर ज़्यादा फोकस करते हुए इलेवन टॉपिक इलेवन ट्वेल्थ के टॉपिक जो है वो मैक्सिमम आप कवर कीजिए। और मैंने बुक्स बता दी है, ठीक है, सिलेबस यही रहना है। और इस बार ग्रेजुएशन का मुझे जहाँ तक लगता है ग्रेजुएशन का इन्होंने टॉपिक दिए नहीं तो उतने टॉपिक उतने क्वेश्चन आएंगे नहीं, आएंगे तो ऐसा होगा कि ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन जो है इलेवन ट्वेल्थ से आ रहे हैं, फाइव क्वेश्चन आपको ग्रेजुएशन से दे देंगे। बट इलेवन ट्वेल्थ का भी जो लेवल रहेगा वो उतना बेसिक लेवल नहीं रहेगा कि आप सोचोगे एन सी ई आर टी करके चल जाएंगे सारे क्वेश्चन हो जाएंगे। बी फ्रेंकली आपको उसके लिए हार्डवर्क करना पड़ेगा। आपको जो आई I T conceptual वाले क्वेश्चन आते हैं वैसे क्वेश्चन वहाँ, वहाँ पर आपको मिलेंगे, क्योंकि ऑब्वियसली ATC एग्जाम इतना ईजी नहीं होता कि बिल्कुल कोई हर कोई क्लियर कर ले, उसके लिए अच्छी प्रिपरेशन करनी पड़ेगी। तो ये सब थोड़ा सिलेबस चेंज हुआ है और इसमें घबराने वाली बात नहीं है, ठीक है। मैं वापस आपको बता देता हूँ कि आपको करना क्या है। आपको क्या करना है, जैसे पार्ट ए के अंदर तो नॉर्मली आप कर लेंगे, पार्ट ए के अंदर तो जो जैसे पहले कर रहे थे वैसे करना है। इंग्लिश क्वांटिटी क्वांट के लिए मैंने प्लेलिस्ट तैयार कर लिया आज आपके लिए, तो उसको आप देख सकते हो, वो आप देखिए। अब मैथ्स के अंदर क्या करना है, सबसे पहले फर्स्ट पॉइंट क्या करना है, फर्स्ट चीज़ क्या करनी है, इलेवंथ और ट्वेल्थ की एनसीईआरटी करो, ठीक है। सेकंड, अगर आपके पास टाइम बचता है तो अरिहंत की आप आई I T JEE की बुक लीजिए, आपके पास टाइम के अकॉर्डिंग, ठीक है। अरिहंत की बुक लीजिए, इसकी सारी सेपरेट बुक आती है, थ्री डी की अलग आती है, वेक्टर की अलग आती है, ट्रिग्नोमेट्री की अलग आती है, ठीक है, अलजेब्रा की अलग आती है, सबकी बुक अलग आती है। ये बुक आप पढ़िए, लेकिन इस बुक के अंदर भी क्या करना है, ये जो परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन और प्रोबेबिलिटी और थ्री डी, ये तो मैं आपको पूरा डिटेल में कराऊंगा, मतलब इतने डिटेल में कराऊंगा इससे तो कुछ बाहर जाएगा ही नहीं। पूरा इलेवन ट्वेल्थ I I T JEE सब सारे क्वेश्चन कर लेंगे। ये तो मैं ये तो मैं तो पूरा कराऊंगा आपको ये वाला, ये ये दोनों तीनों टॉपिक अपन अच्छे से करेंगे, मतलब एक भी चीज़ छूटेगी नहीं, अच्छे से दस दिन लेंगे आराम से, दस दिन में पूरा एकदम मतलब एक एक क्वेश्चन कर लेंगे। आई I T में जितने भी क्वेश्चन आए हैं या पी एन सी जितने भी अच्छे अच्छे क्वेश्चन बन सकते हैं सारे क्वेश्चन कर लेंगे।
वैसे ही प्रोबेबिलिटी थ्री डी पर कर लेंगे। प्रोबेबिलिटी मैं पढ़ा चुका हूँ, लेकिन आपको अलग तरीके से पढ़ाएंगे, क्योंकि इलेवन ट्वेल्थ ज़्यादा आ रहा है तो इलेवन ट्वेल्थ तो पूरा फोकस करके अच्छा सा वीडियो बना देंगे। लेकिन इसके ऐसा नहीं कि तीन टॉपिक दिए तो तीन टॉपिक ही पढ़ के जाएंगे हम, इसके अलावा आपको सारे टॉपिक पढ़ने पड़ेंगे। तो अरिहंत आपके पास बुक है तो अरिहंत की आप ऐसे ले सकते हो। अब उसमें यह है कि थ्री डी वाली ज़रूर ले लेना, एल्जेब्रा ज़रूर ले लेना, और परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन वाली एल्जेब्रा के अंदर आ जाएगी तो ये ज़रूर कर लेना, ठीक है। बाकी नहीं करो, वो आपकी चॉइस पर है। थर्ड आईआईटी के प्रीवियस ईयर के पेपर कर लेना, वो मैं आपको कराऊंगा। इसमें P N C, permute, probability and three D, इसके क्वेश्चन तो अपन पूरे ही करेंगे। बाकी क्वेश्चन के भी अपन क्या करेंगे, बीस बीस तीस तीस क्वेश्चन करेंगे ताकि अपन को एक आइडिया रह जाए। ग्रेजुएशन के टॉपिक भी करने हैं। ग्रेजुएशन में आप इतना कर सकते हैं, ग्रेजुएशन में आपने काफ़ी कुछ टॉपिक पढ़ा होगा, या आप मेरे वीडियोस देख लीजिए, तो एक ग्रेजुएशन के अंदर जो जो टॉपिक इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं वो मैंने कराए हुए हैं, उससे आपको काफ़ी बेनिफिट मिल जाएगा कि यार ये चीज़ें सब आ जाएगी। <clears throat> Physics में, फिजिक्स के अंदर क्या करना है आपको, फिजिक्स के अंदर वापस मैं बता देता हूँ, इलेवंथ और ट्वेल्थ की फिजिक्स एन सी ई आर टी पढ़नी है, अच्छे से पढ़नी है, बिल्कुल एक एक चीज़ कॉन्सेप्चुअल पढ़नी है। उसके बाद में आप इसके न्यूमेरिकल सारे करेंगे, न्यूमेरिकल ज़्यादा आता है तो न्यूमेरिकल ज़्यादा करेंगे। वैसे भी फिजिक्स के अंदर जिसने इलेवन ट्वेल्थ के एनसीईआरटी फिजिक्स का पेपर उतना हार्ड नहीं आता, अगर क्लास इलेवन टू ट्वेल्थ अगर आप एनसीईआरटी ढंग से पढ़ गए हो, आपने न्यूमेरिकल सारे किए हैं और कुछ एनसी वर्मा की कुछ क्वेश्चन पीछे वाले क्वेश्चन जो है उसकी प्रॉब्लम सॉल्व की हुई है, तो आप इजीली ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन कर पाते हो। इतना फिजिक्स हार्ड नहीं आता, ठीक है ना। तो फिजिक्स आप इलेवन ट्वेल्थ कीजिए, आपके पास टाइम है तो एस सी वर्मा कर लीजिए, प्रीवियस ईयर के कुछ क्वेश्चन मिला दीजिए, जो जो ये टॉपिक दिए हुए ना उसके आईआईटी के क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के कर लेना। <clears throat> उसके अलावा जहाँ तक मुझे लगता है कि मॉडर्न फिजिक्स तो इलेवन ट्वेल्थ में भी रहती है, तो ये तो अच्छे से पढ़ना है, इसका पूरा डिटेल वीडियो डाला हुआ मैंने। और वेव ऑप्टिक्स और ये रे ऑप्टिक्स ये तो पढ़ के जाना ही है बस, जो जो इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं जो हर एग्जाम आते हैं वो पढ़ के जाना ही है। तो ये बात रही थी ATC की। तो इस बार आपको ATC में ध्यान पड़ गया होगा कि कैसे करना है, इलेवन ट्वेल्थ पे ज़्यादा फोकस करना है स्टूडेंट, ग्रेजुएशन पे करना है, डिपेंड करेगा। इस बार थोड़ी तैयारी आपको अलग तरीके से करनी पड़ेगी, तैयारी ज़्यादा करो, दस बारह घंटे पढ़ो, ग्रेजुएशन का पढ़ के जाओ, क्योंकि हो सकता है, क्योंकि तीन टॉपिक इन्होंने दिए तो उसका मतलब ये नहीं तीन टॉपिक से क्वेश्चन पूछ सकते हैं, लेकिन ये जरूर इन्होंने इंडिकेशन दिया है कि इलेवन ट्वेल्थ ज़्यादा आएंगे, क्योंकि आप इसके जस्ट नीचे वाला सिलेबस देखोगे जूनियर एग्जीक्यूटिव टेक्निकल का, तो उन्होंने डिस्क्राइब करके दिया है कि टेक्निकल के मैथ्स के अंदर न्यूमेरिकल एनालिसिस आएगा, कैलकुलस में सारा पोर्शन दिया है। इस बार इन्होंने इतना दिया नहीं है, इस बार इन्होंने सिर्फ तीन आपके टॉपिक दिए ATC के अंदर, तो हो सकता है इन तीन टॉपिक्स में ज़्यादा क्वेश्चन आए, लेकिन ATC आगे लिख दिया मतलब और भी कुछ टॉपिक्स आएंगे, बट अपन को इलेवन ट्वेल्थ इन्होंने ये बोल दिया है कि फिजिक्स का सिलेबस देखकर आप गैस लगा दो कि इलेवन ट्वेल्थ का हम ज़्यादा पूछेंगे आपसे। तो थोड़ा सा आपको ये चीज़ देखनी है। क्लियर हो गया मेरी बात को, ATC वाला पूरा क्लियर है। अब अगर किसी को डाउट है, अगर किसी को डाउट है तो मुझे कमेंट करके बता सकता है कि सर मुझे इस चीज़ में डाउट है, तो मैं उसका डाउट क्लियर करने की कोशिश करूँगा। ओके, अब अपन बात करते हैं ऑपरेशन की। देखो अब बात करते हैं अपन <clears throat> junior executive के एयरपोर्ट ऑपरेशन की।
तो इसमें देखो क्या है ना कि इसमें साफ साफ दिया हुआ है कि आपका पार्ट ए जो होगा वो उसमें फिफ्टी परसेंट का वेटेज होगा इन सब्जेक्ट का होगा, जनरल अवेयरनेस का, जनरल इंग्लिश का, क्वांटिटी एप्टीट्यूड का, रीजनिंग, वर्बल, ये वैसे ही आएगी जो ATC में आती है, उससे उसका कम लेवल होगा, ठीक है। क्वेश्चन पार्ट बी के अंदर क्या आएंगे, फिफ्टी परसेंट है, फिफ्टी परसेंट किसका वेटेज इन तीनों का। Question of physics class twelfth level, maths class twelfth level, general physics और बिजनेस मैनेजमेंट ट्वेंटी परसेंट। तो ये तीन सब्जेक्ट आएंगे पार्ट बी के अंदर। इसके अंदर नॉर्मली आप क्या कर सकते हो, आप क्लास इलेवंथ एंड ट्वेल्थ, वैसे तो इन्होंने ट्वेल्थ दिया हुआ है तो, लेकिन आप ट्वेल्थ और इलेवंथ थोड़ा देख लो। अब वैसे भी ATC प्रिपरेशन करोगे, जो ए को एग्जाम देगा वो ऑब्वियसली ATC देगा, तो ए ओ के लिए अलग से प्रिपरेशन नहीं करनी, अगर आप ATC कर रहे हो तो ए ओ की हो जाएगी। बिजनेस मैनेजमेंट के लिए आज मैं एक पोस्ट डालूंगा, एक चैनल सजेस्ट करूंगा आपको, वो चैनल आप देख लेना, उस चैनल के सारे वीडियोस देख लेना, वो चैनल काफ़ी अच्छा है, उसने पंद्रह बीस वीडियो वाले भी ये वाला पोर्शन आपका कंप्लीट हो जाएगा उस, उस चैनल से, ठीक है ना, क्लियर। एविएशन के लिए स्टूडेंट पूछ रहे थे कि एविएशन के लिए क्या पढ़ना है। एविएशन के लिए एक अमेजन पर एक बुक है, मैं वो भी पोस्ट में डाल दूंगा, उस बुक का नाम क्या है उसको पढ़ लेना, काफ़ी हद तक आराम से ये वाला पोर्शन क्लियर हो जाएगा एविएशन का, राइट। तो ऑपरेशन का इतना दिक्कत नहीं, ऑपरेशन का वैसे ही चलेगा जो पिछली बार की तरह आया था, बहुत ईजी पेपर आता है ATC के अंदर, लेकिन पेपर कैसा भी आ सकता है, टफ भी आ सकता है, और टफ आएगा because competition पहले कंपेयर में बहुत ज़्यादा बढ़ा है। इस बार ग्रेजुएशन का पोर्शन अगर वो थोड़ा हटाते हैं तो इलेवन ट्वेल्थ उल्टा और ज़्यादा कंसेप्चुअल होती है, और वो अपन काफ़ी टाइम से पढ़े नहीं होते तो अपन भूल जाते हैं। तो इस चीज़ का अपन को ध्यान रखना है कि इस बार अपन को थोड़ा सा इलेवन ट्वेल्थ पे ज़्यादा फोकस करना है, ठीक है। बाकी बेस्ट ऑफ लक, आप इसी तरीके से तैयारी कीजिए। बाकी आ, कम से कम मैं आपको बोलूँगा कि आठ नौ घंटे आप डेली के निकालिए अगर आप इस एग्ज़ाम में सिलेक्शन होना चाहते हो। सात आठ घंटे मिनिमम स्टडी कीजिए और अपना खुद का ब्रेन यूज़ कीजिए कि मुझे क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। मैं आपको गाइड कर सकता हूँ, बट आपको ऑब्वियसली आपको आपकी इनर पावर पहचाननी पड़ेगी कि किस तरीके से मैक्सिमम मार्क्स लेकर आ सकते हो। तो अगले वीडियो में मिलते हैं। Thank you for watching this video.